Assalamu alaikum students, welcome to AL-HAMD Dynamic World. This is your biology teacher, class 10th, chapter number 16, Man and his environment या इकोलॉजी बेटे हम लोगों ने शुरू किया हुआ था। स्टूडेंट्स बेटे अब तक आपको जो मेन पॉइंट्स मैंने इस चैप्टर के हवाले से बताए वो ये थे कि एक इंडिविजुअल का अपने एनवायरनमेंट के साथ एक रिलेशन होता है। अब इंडिविजुअल अपने एनवायरनमेंट के साथ जो रिलेशन बनाता है उसे स्टडी करने के लिए डिफरेंट लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए, जिसमें स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म से लेकर लार्जेस्ट ऑर्गेनिज्म के पार्ट्स, वो सारे पार्ट्स इंक्लूड थे जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते थे। सबसे बेसिक लेवल था एक इंडिविजुअल लेवल, जो वहां से शुरू होता, स्पीशीज पे आता, स्पीशीज से पॉपुलेशन पे आता, पॉपुलेशन से कम्युनिटी पे आता, कम्युनिटी से इकोसिस्टम पे आया, इकोसिस्टम से वो बायोस्फीयर के ऊपर जंप करता हुआ चला गया। तो बेटा ये हमने लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़े। फिर हमने बेटे ये देखा कि ये जो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इनमें ऑर्गेनिज्म जितने भी पाए जाते हैं वो सारे के सारे आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। वो किस तरह कि इंडिविजुअल्स के दरमियान पैसेज ऑफ मटेरियल्स होते हैं। बेटा किस तरह से होते हैं, हमने कहा कि जो सीरीज है उसमें जो पहला मेंबर है जो फूड प्रोड्यूस करता है वो प्रोड्यूसर है। फिर जो प्रोड्यूसर्स को खाते हैं वो हर्बीवर्स हैं, जो हर्बीवर्स को खाते हैं वो कार्निवर हैं, और ऐसे ऑर्गेनिज्म जो प्लांट्स को भी खाते हैं एनिमल्स को भी खाते हैं वो थे ऑमनीवर्स, जो कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा। और आखिरी पॉइंट था डिकम्पोजर्स के बारे में, जो ये बताता है कि हर इंडिविजुअल, चाहे वो हर्बीवर है, चाहे वो प्राइमरी कार्निवर है, चाहे वो सेकेंडरी कार्निवर है, चाहे वो प्राइमरी कंज्यूमर है, चाहे वो सेकेंडरी कंज्यूमर है, चाहे वो टर्शरी या क्वार्टरनरी कंज्यूमर है, कोई भी है, जिस वक्त वो डाई करता है तो यही डिकम्पोजर, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो फंजाई हो या कोई भी हो, वो वहां पर मूव करता है अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स की मदद से उस डेड एनिमल के जो ऑर्गेनिक मटेरियल्स होते हैं, उसकी बॉडी का जो मैस होता है, जो प्रोटीन पार्ट होता है, उसे वो आहिस्ता आहिस्ता ब्रेक कर देते हैं, और उस ब्रेकिंग की वजह से जो मटेरियल सिंपल होते हैं वो ज़मीन में चले जाते हैं, जिन्हें प्लांट्स एब्जॉर्ब करके दोबारा साइकिल का हिस्सा बना लेते हैं बेटा। तो ये वो बातें थी जो हमने कर ली। आज हमारा टॉपिक है बेटा flow of energy and flow of material. इस टॉपिक को शुरू करवाऊं उससे पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए बेटा कि एनर्जी के ट्रांसफर होने का मतलब क्या है। हम एक फूड का कोई भी पार्टिकल, कंपोनेंट या सब्सटेंस खाते हैं बेटा, तो उसमें स्टोर होती है energy in the form of potential energy.
अब वो पोटेंशियल एनर्जी जो उस फ्रूट के अंदर या फूड के सब्सटेंस में स्टोर थी वो हमारी बॉडी में आ गई। हम उसे इस्तेमाल करते हैं और अपनी बॉडी का हिस्सा बनाते हैं। वो कैसे? हम कोई फूड खाते हैं उससे हमारे मसल्स डेवलप करते हैं, हमारे सेल्स डिवाइड करते हैं। इसका मतलब है कि वो फूड जिसमें एनर्जी थी वो हमारी बॉडी में आई, उसके इस्तेमाल करने के बाद हमारी बॉडी के पार्ट्स बने और बाकी बची को हमारी बॉडी में फैट्स की फॉर्म में स्टोर कर दिया जाता है। तो एनर्जी जो है वो मूव करती है। दो कॉन्सेप्ट इस टॉपिक के स्टार्ट में बताए जाते हैं बेटा। किसी भी इकोसिस्टम के अंदर मटेरियल्स की या एनर्जी की जो फ्लो है वो दो चीजों के अंदर होती है बेटा। सबसे पहला है फूड चेन में, in the food chain materials और एनर्जी का जो फ्लो है वो फूड चेन के अंदर कंप्लीट होता है, और दूसरा ट्रॉफिक लेवल्स के अंदर कंप्लीट होता है बेटा, ट्रॉफिक लेवल्स। तो ये दो चीजें हैं बेटा जिनके बारे में हमें पहले इसके कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है, then हम आगे मूव करेंगे। बुक ये कहती है कि किसी भी इकोसिस्टम में एनर्जी और मटेरियल एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में या फिर वो फूड चेन के अंदर ही मूव करते हैं। तो ये जो टर्म फूड चेन है, ये, ये जो टर्म ट्रॉफिक लेवल है, हम इसे कैसे डिफाइन कर सकते हैं? उससे पहले आप अपने प्रीवियस टॉपिक के कॉन्सेप्ट को जरा जहन में लाएं कि सबसे बेसिक जो इंडिविजुअल होता है वो होता है बेटा प्रोड्यूसर, क्योंकि उसने फूड प्रोड्यूस करनी है। सो सबसे प्राइम कंपोनेंट होता है बेटा प्रोड्यूसर, जिसने फूड के पार्टिकल्स की सिंथेसिस करनी है। वो कैसे करेगा? सन से आने वाली लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कंबाइन करके प्रोड्यूसर जो है वो फूड बनाएंगे। अब ये जो प्रोड्यूसर फूड बनाते हैं, अगर इस प्रोड्यूसर को कोई हर्बीवर खा ले, यानी कि ऐसा इंडिविजुअल जो सिर्फ हर्ब्स पे सर्वाइव करता है, कोई हर्बीवर है, अगर वो हर्बीवर इस प्रोड्यूसर को खा लेता है, फिर इस हर्बीवर को अगर कोई कार्निवर खा लेता है, चाहे ये कार्निवर कोई भी हो, चाहे वो टॉप का हो, चाहे वो बॉटम का हो, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का क्यों ना हो, लेकिन अगर वो एक कार्निवर है जिसने हर्बीवर को खाया तो जो मूवमेंट है वो इस पैटर्न के ऊपर होगी। अब इस कार्निवर में से चाहे प्राइमरी कार्निवर हो, सेकेंडरी कार्निवर हो, टर्शरी कार्निवर हो या प्राइमरी सेकेंडरी, कोई भी कंज्यूमर हो, जब वो डाई करेगा तो उसके डाई करने के बाद जो डीकम्पोजर्स हैं वो आ जाते हैं और इस फूड को डीकम्पोज करना शुरू कर देते हैं। तो आपके सामने एक सीरी बन गई, प्रोड्यूसर से शुरू हुई, हर्बीवर पे आई, हर्बीवर से शुरू हुई, कार्निवर पे आई, कार्निवर से शुरू हुई और आखिर खत्म हुई जाकर डीकम्पोजर्स के ऊपर। अब ये जो चेन है बेटा, जिसमें चीजें मूव कर रही हैं, जिसमें कोई भी इंडिविजुअल अपने अगले वाले की खुराक बन रहा है। ये हर्बीवर है तो कार्निवर की खुराक बन रहा है, कार्निवर है तो डीकंपोजर्स की फूड बन रहा है। तो ये जो सीक्वेंस ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, ये जो सीक्वेंस ऑफ ग्रुप्स हैं बेटा, ये सारे का सारा सीक्वेंस जो है इसे एक फूड चेन कहा जाता है बेटा। इंडिविजुअल्स का एक ग्रुप जिसमें हर मेंबर अपने से प्रीवियस वाले की प्रीवियस वाले को खा लेता है और अपने से जो आगे वाला है बेटा उसकी खुराक बन जाता है, उसे हम फूड चेन कहते हैं। तो हमारा पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ फूड चेन के बारे में कि food chain series of individuals को कहा जाता है, जिसमें एक इंडिविजुअल दूसरे को खा रहा है और अगले वाले की खुराक बन रहा है। सेकंड हमारा कॉन्सेप्ट आता है बेटा ट्रॉफिक लेवल का। अब ये देखें बेटा, प्रोड्यूसर्स सिर्फ एक मेंबर नहीं होता, प्रोड्यूसर एक ग्रुप का नाम है बेटा। इसमें प्लांट्स आएंगे तो जमीन के ऊपर जितने भी प्लांट्स हैं, अगर मैं कहता हूं 0.5 मिलियन प्लांट्स हैं, 5 लाख प्लांट अगर इस अर्थ पे पाए जाते हैं तो वो सारे के सारे प्रोड्यूसर्स हैं। ग्रासेस हैं वो सारी की सारी प्रोड्यूसर्स हैं, चाहे उनकी जितनी मर्जी टाइप है। एल्जी हैं वो भी प्रोड्यूसर्स हैं, कुछ बैक्टीरिया वो भी एज अ प्रोड्यूसर्स के तौर पर ही बिहेव करते हैं। तो प्रोड्यूसर एक मेंबर नहीं है, ये ग्रुप का नाम है। तो मैं इसे ये कह सकता हूं कि producer is actually the group number 1। Herbivore कोई एक नहीं होता, बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं जो हर्बीवर्स हैं। कैटल्स हैं, गोट है, शीप है, हॉर्सेस हैं, काउ है, बुफेलो हैं, ये सारे के सारे वो मेंबर्स हैं बेटा जो प्लांट्स पे फीड करते हैं, ये भी हर्बीवर हैं, तो मैं इन्हें ग्रुप 2 का नाम देता हूं। कार्निवर हैं तो बहुत सारे कार्निवर्स हो सकते हैं, primary, secondary, tertiary, quaternary carnivores. तो ये हो गया बेटा ग्रुप 3 जिसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं। और डिकम्पोजर भी एक तरह का नहीं होता, उसमें बैक्टीरिया है तो बहुत सारे बैक्टीरिया हो सकते हैं, फंजाई है तो बहुत सारे फंजाई हो सकते हैं। तो ये सारे के सारे बेटा ये जो ग्रुप्स हैं इन सभी को मैं एक ट्रॉफिक लेवल कह सकता हूं। अब ट्रॉफिक लेवल की डेफिनेशन ये कहती है कि trophic level is a level in a food chain, कि जो ट्रॉफिक लेवल है ये एक फूड चेन के अंदर पाया जाने वाला एक ऐसा लेवल है जिसमें इंडिविजुअल रहते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, ग्रोथ करते हैं और उनकी डेथ होती है। Trophic level is a level in the food chain where individuals survive, live, reproduce or die. ये जो सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस को कहा जाता है बेटा एक ग्रुप का, मेंबर्स का ग्रुप। और ये जो मेंबर्स के ग्रुप के ग्रुप्स हैं बेटा, फर्दर सब ग्रुप्स हैं उनके हैं, ये सारे के सारे ट्रॉफिक लेवल। तो मैं ये कहूंगा कि ये फूड चेन है, इस फूड चेन में प्रोड्यूसर जिसे मैंने ग्रुप 1 का नाम दिया है, ये दरअसल ट्रॉफिक लेवल नंबर 1 है।
ये ट्रॉफिक लेवल नंबर 2 है, ये ट्रॉफिक लेवल नंबर 3 है, क्योंकि इस हर एक में इंडिविजुअल जिंदा रहते हैं, सर्वाइव करते हैं, उनकी डेथ होती है, वो रिप्रोड्यूस करते हैं, वो सारे मैकेनिज्म इस हर मेंबर के अंदर परफॉर्म करवाए जाते हैं। सो फूड चेन में अगर 10 टोटल मेंबर्स इन्वॉल्व हैं, 10 ग्रुप अगर इन्वॉल्व हैं, तो उस फूड चेन के अंदर कम से कम 10 ट्रॉफिक लेवल इन्वॉल्व हैं। आपको नेक्स्ट टॉपिक्स में ये बताया जाएगा बेटा कि ट्रॉफिक लेवल्स मिनिमम कितने होते हैं बेटा, एक फूड चेन में मिनिमम कितने ट्रॉफिक लेवल्स हो सकते हैं, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं कि 4 बेसिक हैं जो ट्रॉफिक लेवल है, ये 4 मिनिमम होते हैं, मैक्सिमम की कोई हद नहीं है बेटा, बहुत सारे भी हो सकते हैं। तो लिए ये 4 जो हैं वो बेसिक है। अब हम शुरू करते हैं बेटा अपने आज का main topic flow of energy, कि एनर्जी किस तरह से जो है वो फ्लो करती है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में, या एक एरिया से दूसरे एरिया में किस तरह से मूव करती है। आपकी बुक के इंट्रोडक्टरी पॉइंट से कहते हैं बेटा, किसी भी इकोसिस्टम में एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। यूनिडायरेक्शनल का मतलब है कि अगर वो लेफ्ट टू राइट मूव कर रही है तो वो हमेशा लेफ्ट टू राइट ही मूव करेगी, कभी वो ऑपोजिट मूव नहीं करेगी, कभी वो साइक्लिक पाथवे से परे नहीं जाएगी। वो जिस सीक्वेंस पे चल रही है, चाहे वो स्ट्रेट लाइन है चाहे वो साइक्लिक पाथवे है, वो हमेशा उसी को फॉलो करेगा। सो पहला point, the flow of energy in an ecosystem is unidirectional, तो वो यूनिडायरेक्शनल होती है। किसी भी इकोसिस्टम में Flow Of Energy हमेशा यूनिडायरेक्शनल ही होती है, वो हमेशा एक ट्रॉफिक लेवल से निकलकर दूसरे ट्रॉफिक लेवल में मूव करती है। क्वेश्चन ये राइज होता है बेटा कि ये जो एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में जा रही है, प्रोड्यूसर से हर्बीवर में, हर्बीवर से कार्निवर में, कार्निवर से डिकम्पोजर में आ रही है, तो इस प्रोड्यूसर्स के पास एनर्जी कहां से आती है? क्योंकि एनर्जी की बात जब भी आएगी तो वहां पर माइंड में लॉज आ जाते हैं, लॉज ऑफ थर्मोडायनामिक्स के, laws of thermodynamics, laws of thermodynamics. अब लॉज ऑफ थर्मोडायनामिक्स बेटे ये कहते हैं कि energy can not be created और not be destroyed, but changes from one form to another form. Laws of thermodynamics का पहला लॉ कहता है कि एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती, एनर्जी बन नहीं सकती, एनर्जी अपनी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो सकती है। अगर पोटेंशियल है तो काइनेटिक में कन्वर्ट हो सकती है, लेकिन खुद पैदा नहीं हो सकती। तो अगर एनर्जी पैदा नहीं होती तो प्रोड्यूसर, इसका मतलब है एनर्जी खुद जनरेट नहीं करता, वो किसी और सोर्स से एनर्जी को लेकर उसे कन्वर्ट करता है।
लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ ये कहता है कि जब भी एनर्जी मूव करती है, चाहे वो किसी भी चीजों के दरमियान हो, किसी भी पार्टिकल्स के दरमियान हो, किसी भी मैसेस के दरमियान हो, हमेशा वो लॉस्ट हो जाती है थोड़ी सी। हमेशा एनर्जी एक ट्रॉफिक लेवल से जब दूसरे ट्रॉफिक लेवल या दूसरे ट्रॉफिक लेवल से तीसरे ट्रॉफिक लेवल में आएगी तो कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी लॉस्ट हो जाएगी बेटा। तो ये जो दो लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है उसी को फॉलो करता है ये जो flow of energy. Laws of thermodynamics के मुताबिक चूंकि एनर्जी पैदा नहीं होती, प्रोड्यूसर्स या प्लांट एनर्जी खुद नहीं बनाते, तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं उस अल्टीमेट सोर्स से जो इस अर्थ के हर मेंबर के लिए एनर्जी का सोर्स है, and that source is the sun. Sun is the primary and foremost source of every individual on this earth. हर अर्थ के, इस अर्थ के हर मेंबर के लिए जो एनर्जी का प्राइम सोर्स है बेटा वो सन है। अब वो कैसे? सन से एनर्जी रेडिएट होती है in the form of thermal या हीट एनर्जी। किसी भी प्लांट के ऊपर जब ये सन से आने वाली सोलर एनर्जी फॉल करती है, अब ये देखें बेटा, ये है प्लांट्स की सोलर एनर्जी। प्लांट्स इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, इनके अंदर ऐसे पिगमेंट्स पाए जाते हैं प्लांट्स की बॉडी में, आपने नाइन्थ में पढ़ा है, फोटोसिस्टम्स मौजूद होते हैं, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी मौजूद होते हैं बेटा, जो सन से आने वाली इस सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। एब्जॉर्ब करने के बाद यही सोलर एनर्जी को केमिकल या फिर पोटेंशियल एनर्जी के अंदर चेंज कर दिया जाता है, जिसे प्लांट अपनी बॉडी का हिस्सा बनाते हैं। तो पॉइंट क्लियर ये हुआ बेटा कि लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के मुताबिक सन किसी भी एनिमल के लिए एनर्जी का बेसिक और प्राइम सोर्स है। सन से आने वाली सोलर एनर्जी को प्लांट्स केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करके अपनी बॉडी में लेकर आते हैं। तो इससे ये बात बेटा क्लियर हुई कि प्लांट एनर्जी को खुद जनरेट नहीं करता, वो सन से आने वाली एनर्जी को कन्वर्ट करता है। सो सबसे पहले जो प्रोड्यूसर्स हैं ये एनर्जी को कन्वर्ट करवाते हैं, वो एनर्जी जो सन से प्रोड्यूस होती है। सो सन से आने वाली सोलर एनर्जी प्रोड्यूसर्स पे फॉल करना और प्रोड्यूसर्स का उसे कन्वर्ट करके अपनी बॉडी का हिस्सा बना लेना। इसका मतलब है सन की सोलर एनर्जी अब केमिकल एनर्जी की फॉर्म में प्रोड्यूसर्स या प्लांट्स के पास आ चुकी है। अब प्लांट इस एनर्जी का करता क्या है? क्या प्लांट इस एनर्जी को सारी की सारी इस्तेमाल कर लेता है? क्या वो उसे नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे जंप करवा देता है या वो अपने पास ही उसे ब्लॉक करवा के रख लेता है? तो बेटा आंसर ये है कि प्रोड्यूसर एनर्जी के दो हिस्से बनाता है। कोई भी ट्रॉफिक लेवल का मेंबर क्यों ना हो, वो हमेशा एनर्जी के दो हिस्से बनाता है। पहला हिस्सा उसे वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। मैकेनिकल एनर्जी वो एनर्जी जिससे वो अपनी डेली रूटीन के काम करता है, लाइक मूव करना, अपने बाजू हिलाना, कफ ऊपर करना, ये सारे जो काम है बेटा वो सारे के सारे जो प्रोड्यूसर्स होते हैं बेटा उससे वो अपने डेली रूटीन के एनिमल्स या प्लांट्स काम करते हैं बेटा। अब सन से आई है बिलफर्ज 100% एनर्जी बेटा। अब ये जो 100% एनर्जी है प्लांट्स के पास जब पहुंचेगी तो इसका कुछ अमाउंट रिलीज हो जाएगा, लॉस हो जाएगा हीट की फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में। और मैं कहता हूं जी प्रोड्यूसर्स के पास आई बिलफर्ज 95% एनर्जी। प्रोड्यूसर्स ने इस 95 एनर्जी जो परसेंट एनर्जी आई है इसका बिलफर्ज 10% यूज कर लिया मैकेनिकल की फॉर्म में। अब ये जो 10% एनर्जी इसने इस्तेमाल कर ली, that's it. बाकी बची हुई जो 85% एनर्जी है प्लांट इसे स्टोर कर लेता है। स्टोर ये अपनी रूट्स के अंदर करेगा, अपने फ्रूट्स के अंदर करेगा या बॉडी के किसी भी टिश्यू के अंदर इस एनर्जी को स्टोर करेगा जो कि 85% फॉर्म में इसके पास है। अब नेक्स्ट पार्ट में मूव करते हैं। प्रोड्यूसर्स को अगर कोई हर्बीवर ईट करता है बेटा, कोई भी कैटल है उसने इस प्लांट को ईट कर लिया, इस प्लांट पे फीड किया जिसके बॉडी के अंदर 85% एनर्जी स्टोर है। अब ये जो हर्बीवर है सारी की सारी एनर्जी जो प्लांट्स की बॉडी में है अपनी बॉडी के अंदर लेकर आ जाएगा। इसका मतलब है कि 85% एनर्जी हर्बीवर्स के अंदर आनी चाहिए, लेकिन लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स ये कहते हैं कि जब भी एनर्जी एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे में जंप करती है तो उसका कुछ पोर्शन इन्वायरमेंट के अंदर ही बेटा लॉस्ट हो जाता है। 85 की 85% एनर्जी कभी भी हर्बीवर में ट्रांसफर नहीं होगी, बल्कि इसका कुछ हिस्सा एनवायरमेंट में लॉस होगा और रिमेनिंग जो बचा हुआ होगा वो बेटा हर्बीवर्स के पास आएगा। सो 85 में से मैं कहता हूं चले जी 5% जो एनर्जी है वो लॉस हो गई है, रिमेनिंग 80% एनर्जी इस हर्बीवर की बॉडी में आ गई। ये जी 80% एनर्जी हर्बीवर की बॉडी में आ गई। ये भी इस एनर्जी के दो ही पार्ट्स बनाएगा। अब वो क्या करेगा, अब वो जो दो पार्ट्स बनाएगा उसमें से हो सकता है वो 10% इस्तेमाल कर ले, रिमेनिंग 70% जो बचेगी 10% मैकेनिकल एनर्जी की फॉर्म में कन्वर्ट करके बाकी जो 70% होगी उसे या तो केमिकल या पोटेंशियल में कन्वर्ट करके अपनी बॉडी का हिस्सा बना लेगा, अपने टिश्यूज का डेवलप करवाएगा। यहां पर हर्बीवर जो है इसने जितनी ज्यादा ग्रासेस खानी है, जितना ज्यादा वो प्रोड्यूसर्स का इस्तेमाल करेगा उतना ही ज्यादा वो उसकी बॉडी का हिस्सा बनेगा। अब बेटा एक कंफ्यूजनरी पॉइंट मैं आपको बता दूं, मुकम्मल फूड चेन के अंदर जितने भी ट्रॉफिक लेवल हैं उनमें सबसे ज्यादा एनर्जी हर्बीवर्स और कार्निवर्स इस्तेमाल करते हैं। हर्बीवर क्यों इस्तेमाल करते हैं? क्योंकि उन्होंने मिल्क की प्रोडक्शन करनी होती है, उन्होंने मिल्क बनाना होता है जो एनर्जी का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है। ग्लूकोज की फॉर्म में अगर दूध को सुखाया जाए बेटा तो वो सारे का सारा एनर्जी होता है। तो हर्बीवर प्रोड्यूसर से आने वाली मैक्सिमम एनर्जी को इस्तेमाल कर सकता है। यहां पर वो 70% की बजाय 20% भी आगे ट्रांसफर कर सकता है और बाकी जो 60% है उसे खुद इस्तेमाल कर सकता है बेटा। लेकिन इस केस में चूंकि मैं एक सीक्वेंस से चल रहा हूं तो यहां पर मैंने कहा कि 10% इस्तेमाल हुई मैकेनिकल फॉर्म में, रिमेनिंग 70% को अपनी बॉडी के अंदर टिश्यूज के अंदर स्टोर कर लिया गया। हर्बीवर को अगर कोई कार्निवर ईट कर लेता है, कोई कार्निवर आया और उसने इस हर्बीवर को बेटा जी किल कर दिया, सारी के सारी हर्बीवर की बॉडी में जो एनर्जी है वो इस कार्निवर की बॉडी में ट्रांसफर होगी। लेकिन वही लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के थोड़ी सी अमाउंट ऑफ जो एनर्जी है वो हीट की फॉर्म में, साउंड की फॉर्म में यहां पर डेसिपेट होगी। That means 70% में से अप्रॉक्सीमेटली 60% के करीब कार्निवर की बॉडी में हीट आएगी, एनर्जी आएगी जो उसे इस्तेमाल कर सकता है। इस 65% के वो दो हिस्से बनाएगा, 10% अपने डेली रूटीन के कामों में इस्तेमाल कर सकता है, इससे ज्यादा भी कर सकता है, और रिमेनिंग जो 55% है उसे वो अपनी बॉडी का हिस्सा बना लेता है। कार्निवर को एनर्जी क्यों चाहिए होती है बेटा? क्योंकि जितने भी कार्निवर्स होते हैं वो हाईली मोटाइल होते हैं, वो मूव करते हैं, अपनी डेली रूटीन के काम करते हैं बेटा। लाइक आप लोग हैं, आप कार्निवर की कैटेगरी के अंदर आते हैं, आप लोग सुबह उठते हैं, सुबह आप लोग कहीं वॉक पे जाते हैं, यूनिवर्सिटीज जाते हैं, वहां से वापस आते हैं बेटा, तो उसमें एनर्जी का इस्तेमाल होता है। तो यहां पर जो कार्निवर्स हैं बेटा वो अपनी एनर्जी का कुछ हिस्सा यूज करते हैं, रिमेनिंग जो है बेटा उसे अपनी बॉडी में स्टोर करते हैं। इस स्टोर एनर्जी को बेटा आगे ट्रांसफर करवाने के लिए नेक्स्ट मूड की तरफ मूव किया जाता है। अगर ये कार्निवर डाई करता है, अगर इस कार्निवर की बेटा डेथ होती है, तो डीकंपोजर्स इसकी सारी की सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। 50% एनर्जी डीकंपोजर्स के पास आई क्योंकि 5% लॉस होगा। इस डीकंपोजर ने सारी की सारी एनर्जी को सॉइल के अंदर बेटा रिलीज करवा देना, सॉइल के अंदर फेंक देना। आप अगर गौर करें बेटा तो सन से आने वाली एनर्जी हर ट्रॉफिक लेवल पे जंप करती हुई एट the end soil के अंदर ही जाती है बेटा। अगर 50% डीकंपोजर्स के पास पहुंचती है, वो 10% अपना इस्तेमाल कर लेता है, रिमेनिंग जो 40% है बेटा वो सॉइल में चली जाती है। और इसी सॉइल के अंदर ये जो एनर्जी है, इस एनर्जी को कोई भी प्लांट इस्तेमाल करके ग्रो कर सकता है। सीड को ग्रो करने के लिए भी एनर्जी चाहिए होती है जो सॉइल के अंदर in the form of nutrients already मौजूद होती है बेटा। अब इससे आपकी ये वाली बात जस्टिफाई होगी कि एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। यहां पर एनर्जी हमेशा सन से प्रोड्यूसर में, प्रोड्यूसर से हर्बीवर में, हर्बीवर से कार्निवर में, कार्निवर से डीकंपोजर्स में जंप करती है बेटा। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि डीकंपोजर से कार्निवर में, कार्निवर से हर्बीवर में, हर्बीवर से प्रोड्यूसर्स में और फिर सन की तरफ मूव करेगी, कभी ऐसा नहीं होता। सो एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को फॉलो करता है और कभी भी एनर्जी पूरी यूज नहीं होती, कुछ इस्तेमाल होगी, कुछ डेसिपेट होगी और रिमेनिंग बची हुई एनर्जी को स्टोर कर लिया जाता है बेटा। सो एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे में जंप करने का ये जो तरीका है यही एनर्जी की मूवमेंट के अंदर बेटा देखा जाता है। हम अपने इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर फ्लो ऑफ मटेरियल्स के ऊपर बेटे बात करेंगे, जो हमारे इस टॉपिक का नेक्स्ट हिस्सा होगा बेटा। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा बेटा। अल्लाह हाफिज़।